बच्चों, आज मैं आपसे कक्षा 12 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय दो प्रबंध के सिद्धांत के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करूंगा। आइए प्रारंभ करते हैं अभ्यास प्रश्न अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों से। पहला प्रश्न है, प्रबंधन के सिद्धांतों को क्यों लचीला माना जाता है? देखिए, जो ये प्रबंधन के सिद्धांत हैं ये कठोर नहीं हैं, ये बेहद लचीले हैं। इनका परिस्थितियों के अनुसार अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाता है। प्रबंध के सिद्धांतों को इसलिए लचीला माना जाता है क्योंकि यह कठोर नहीं होते हैं। इनका संबंध मानवीय व्यवहार से है, जिनको परिस्थिति की मांग के अनुसार उपयोग में लाया जाता है। यह सिद्धांत अलग-अलग उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अलग-अलग होते हैं। अलग-अलग उद्देश्यों को पूरा करने के लिए इन सिद्धांतों का अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं बच्चों, दूसरा प्रश्न है, समय अध्ययन के मुख्य उद्देश्य बताएं। देखिए, समय अध्ययन के बारे में हमें टेलर ने बताया था। समय अध्ययन का मुख्य उद्देश्य विशेष कार्य को पूरा करने के लिए मानक समय का निर्धारण करना है। देखिए, उन्होंने वैज्ञानिक रीति से मानक समय के निर्धारण के लिए बात की थी। उन्होंने ये कहा था कि प्रबंधन को अपने मन से, इच्छा से किसी कार्य के समय का निर्धारण नहीं करना चाहिए। कर्मियों की संख्या का निर्धारण, उपयुक्त प्रेरक योजनाओं को तैयार करना एवं श्रम लागत का निर्धारण करना है। ये समय अध्ययन के अंतर्गत आता है और इनका निर्धारण वैज्ञानिक रीति से करने पर उन्होंने बल दिया था। तीसरा प्रश्न है, उस सिद्धांत का नाम दें जो सहयोग न की टकराव का विस्तार है। देखिए, सहयोग न की टकराव का जो विस्तार रूप है वह सहयोग न की व्यक्तिवाद में किया गया है। सहयोग न की व्यक्तिवाद सहयोग न की टकराव के सिद्धांत का विस्तार है। प्रबंधकों और श्रमिकों के बीच सहयोग होना चाहिए। देखिए, इसमें कहा गया है कि प्रबंधकों और श्रमिकों के बीच में सहयोग होना चाहिए, उनके बीच में टकराव नहीं होना चाहिए। और यही सहयोग न कि व्यक्तिवाद में भी कहा गया है कि आपस में एक दूसरे के प्रति सहयोग की भावना होनी चाहिए, एक दूसरे के प्रति विश्वास होना चाहिए। आगे देखते हैं, चौथा प्रश्न है, थकान के कोई दो कारण बताएं जो कर्मचारी के प्रदर्शन में बाधा उत्पन्न कर सकते हैं। देखिए, लंबे कार्य के घंटे और अपने अधिकारी से संबंधों में माधुर्य की कमी, ये ऐसे दो कारण हैं जिससे कर्मचारी का कार्य प्रभावित होता है, वह जल्दी थक जाता है। आगे देखते हैं बच्चों, पांच, एक कठोर भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से जाने के बाद सनकलाल और गगन ने वेल्स लिमिटेड में अपना career शुरू किया। चूंकि उनके पास कोई पूर्व कार्य अनुभव नहीं था, इसलिए फर्म ने स्वयं को साबित करने के लिए उन्हें एक वर्ष देने का फैसला किया। वेल्स लिमिटेड के इस प्रबंधन सिद्धांत का नाम बताइए। देखिए, वेल्स लिमिटेड ने इसमें फेयोल द्वारा प्रतिपादित कर्मचारियों की उपयुक्तता सिद्धांत का पालन किया है, जिसके अंदर किसी भी कर्मचारी को इतने समय के लिए भर्ती किया जाना चाहिए जिसमें वह अपनी कुशलता प्रकट कर सके। वेल्स लिमिटेड के इस प्रबंधन का सिद्धांत कर्मचारियों की उपयुक्तता है। कर्मचारियों का चयन उचित एवं कठोर प्रक्रिया द्वारा किया जाना चाहिए। उन्हें परिणाम दिखाने के लिए उचित समय दिया जाना चाहिए, यानी उन्हें इतना समय मिलना चाहिए कि वो अपनी कुशलता प्रकट कर सकें, परिणाम प्रदर्शित कर सकें। अगला प्रश्न है छठा, कुशल और अक्षम श्रमिकों को अलग करने के लिए टेलर द्वारा किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? देखिए, टेलर ने इसके लिए विभेदात्मक पारिश्रमिक प्रणाली का प्रयोग किया था। कुशल और अक्षम श्रमिकों को अलग करने के लिए टेलर द्वारा विभेदात्मक पारिश्रमिक प्रणाली उपयोग की जाती है, जिसमें कुशल श्रमिक और अकुशल श्रमिक को उनके कार्य के अनुसार पारिश्रमिक मिलना चाहिए बताया गया है। लघुत्तरात्मक प्रश्न, पहला प्रश्न है, आदेश की एकता का सिद्धांत किस प्रकार प्रबंधन के लिए उपयोगी है, संक्षेप में बताएं। देखिए बच्चों, यह सिद्धांत दिया था हेनरी फेयोल ने। इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक कर्मचारी का केवल एक ही अधिकारी होना चाहिए। यदि कोई कर्मचारी एक ही समय में दो अधिकारियों से आदेश लेता है तो इसे आदेश की एकता के सिद्धांत का उल्लंघन माना जाता है। देखिए, एक जो अधीनस्थ है उसका एक ही अधिकारी होना चाहिए, वह एक से ही आदेश ले। यदि उसे एक से अधिक कर्मचारी आदेश देंगे, अधिकारी आदेश देंगे, तो वह कर्मचारी भ्रमित हो जाएगा और वह किसी भी अधिकारी के कार्यों को सही तरीके से नहीं कर पाएगा। औपचारिक संगठन में कार्यरत व्यक्ति को एक ही अधिकारी से आदेश लेने चाहिए एवं उसी के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए, उसी अधिकारी के प्रति उत्तरदायी भी होना चाहिए। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक प्रबंधन को परिभाषित करें, किन्हीं तीन सिद्धांतों के बारे में बताएं। देखिए, वैज्ञानिक प्रबंध के बारे में एफ डब्ल्यू टेलर ने हमें बताया। एफ डब्ल्यू टेलर के अनुसार वैज्ञानिक प्रबंध यह जानने की कला है कि आप श्रमिकों से क्या कराना चाहते हैं और फिर यह देखना कि वे उसको सर्वोत्तम ढंग से एवं कम से कम लागत पर करें। यह उन्होंने वैज्ञानिक प्रबंध की परिभाषा दी। आगे देखते हैं बच्चों, इसका पहला जो सिद्धांत था वह था विज्ञान पद्धति न कि अंगूठा टेक नियम। इस सिद्धांत के अनुसार प्रबंध के क्षेत्र में वैज्ञानिक पद्धति को लागू किया जाना चाहिए जो अध्ययन एवं विश्लेषण के द्वारा विकसित की गई है। प्रबंध को केवल अनुमानों, तीर या तुक्का आदि को ही नहीं अपनाना चाहिए। जो प्रबंधन है वह अपनी इच्छा से, अपने मन से कोई काम निर्धारित नहीं करे। वो वैज्ञानिक जो विश्लेषण है उसके आधार पर किसी कार्य का समय निर्धारित करे, किसी कार्य को कितने समय में किया जाना है, कितने, किस तरीके से किया जाना है, वह सब कुछ वैज्ञानिक रीति से उसे तय करना चाहिए। सहयोग न कि टकराव। टेलर ने इस बात पर जोर दिया कि सामूहिक क्रियाओं में टकराव व मतभेद के स्थान पर आपस में सहयोग स्थापित करने का प्रयास किया जाना चाहिए। आपस में सहयोग होना चाहिए, न कि टकराव। सहयोग न कि व्यक्तिवाद। यह सिद्धांत यह बतलाता है कि व्यक्तिवाद के स्थान पर श्रम एवं प्रबंध में पूर्ण रूप से सहयोग होना चाहिए। दोनों को समझना चाहिए कि दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता है। देखिए, प्रबंध को श्रमिकों की आवश्यकता है और श्रमिकों को प्रबंधन के कार्यों की आवश्यकता है, प्रबंधन की आवश्यकता है। दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए आपस में सहयोग से ही उन्हें कार्य करना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर तीन, यदि कोई संगठन भौतिक एवं मानव संसाधनों के लिए उचित स्थान प्रदान नहीं करता है तो यह कौन से सिद्धांत का उल्लंघन है, इसके परिणाम क्या हैं? देखिए, यह व्यवस्था के सिद्धांत का उल्लंघन होता है। उचित व्यक्ति और वस्तु के लिए उचित स्थान होना चाहिए, एक निर्धारित स्थान होना चाहिए, यह व्यवस्था का सिद्धांत हमें बताता है। यदि कोई संगठन भौतिक एवं मानव संसाधनों के लिए उचित स्थान प्रदान नहीं करता है तो ऐसी स्थिति में व्यवस्था के सिद्धांत का उल्लंघन हुआ है। इस सिद्धांत के अनुसार अधिकतम कार्य कुशलता के लिए लोग एवं सामान उचित समय पर उचित स्थान पर होने चाहिए। व्यवस्था का सिद्धांत कहता है कि प्रत्येक चीज प्रत्येक व्यक्ति के लिए एक स्थान तथा प्रत्येक चीज प्रत्येक व्यक्ति अपने स्थान पर होनी चाहिए। इस सिद्धांत के उल्लंघन पर व्यवधान पैदा होगा, वह उत्पादकता एवं क्षमता में कमी आएगी। आगे देखते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर चार, प्रबंधन के सिद्धांतों के महत्व के संबंध में किन्हीं चार बिंदुओं की व्याख्या करें। बच्चों, इसमें प्रबंधन के सिद्धांतों के महत्व के बारे में पूछा गया है। आइए देखते हैं प्रबंधन के सिद्धांतों के महत्व। पहला महत्व है वैज्ञानिक निर्णय। प्रबंधन के सिद्धांत विचारपूर्ण निर्णय लेने में सहायक होते हैं। सोच समझकर निर्णय लेने के लिए ये सिद्धांत बताते हैं कि किस प्रकार व्यक्ति को, प्रबंधन को सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। प्रबंधन के जिन निर्णयों को सिद्धांतों के आधार पर लिया जाता है वे तर्कसंगत मूल्यांकन पर आधारित होते हैं, और जिन सिद्धांतों के आधार पर ये निर्णय लिए जाते हैं वे तर्कसंगत मूल्यांकनों पर आधारित होते हैं।
अगला है नंबर दो, बदलते पर्यावरण की आवश्यकताओं को पूरा करना। देखिए, जो व्यवसाय का वातावरण है, पर्यावरण है, वह लगातार बदलता जा रहा है। आंतरिक वातावरण हो चाहे बाहरी वातावरण हो, लगातार उसमें परिवर्तन आ रहा है और उस परिवर्तन की आवश्यकता को प्रबंधन के सिद्धांतों का प्रयोग करके पूरा किया जाता है। सिद्धांत यद्यपि सामान्य दिशा निर्देश प्रकृति के होते हैं, तथापि इनमें परिवर्तन होता रहता है, जिससे यह प्रबंधकों की पर्यावरण पर बदलती आवश्यकताओं को पूरा करने में सहायक होते हैं। तीसरा है सामाजिक उत्तरदायित्वों को पूरा करना। देखिए, हर व्यवसाय का अपने समाज के प्रति कुछ न कुछ उत्तरदायित्व होता है। वह अपने संगठन को समाज में ही संचालित करता है, समाज से ही संसाधन प्राप्त करता है, इसलिए समाज के प्रति उसके दायित्व हैं, उत्तरदायित्व हैं। प्रबंध के सिद्धांत व्यावसायिक उद्देश्य के साथ साथ सामाजिक उत्तरदायित्वों को पूरा करने का मार्गदर्शन करते हैं। ये व्यवसाय को मार्गदर्शित करते हैं कि किस प्रकार वे सामाजिक उत्तरदायित्व को पूरा कर सकते हैं। अगला देखते हैं बच्चों, चौथा बिंदु, प्रबंध प्रशिक्षण, शिक्षा एवं अनुसंधान। देखिए, ये जो प्रबंध के सिद्धांत हैं ये शिक्षा के लिए भी काम में आते हैं, अनुसंधान में भी काम में आते हैं और प्रबंध का प्रशिक्षण देने में भी काम में आते हैं। एमबीए, बीबीए के कोर्सेज में इसे प्रयोग में लिया जाता है। साथ ही कई शोध कार्यों के लिए भी इन प्रबंध के सिद्धांतों को प्रयोग में लिया जाता है। प्रबंध के सिद्धांत प्रबंध विषय के ज्ञान का मूलाधार हैं। इनका उपयोग प्रबंध के प्रशिक्षण, शिक्षा एवं अनुसंधान के आधार के रूप में किया जाता है। ये प्रशिक्षण के आधार के रूप में है, ये शिक्षा का आधार है, साथ ही साथ अनुसंधान के आधार के रूप में भी इनका प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, पांचवा प्रश्न, सोपान श्रृंखला और समतल संपर्क के सिद्धांत की व्याख्या करें। देखिए, कोई भी जो संगठन होता है उसमें अधिकारी और कर्मचारी होते हैं और उनके बीच एक औपचारिक संप्रेषण की एक श्रृंखला होती है। जो कर्मचारी होता है वह अपने अधिकारी से आदेश प्राप्त करेगा, उसका भी एक कोई अधिकारी होता है, उसका भी कोई एक अधिकारी होता है। इस प्रकार एक मुख्य अधिकारी तक, प्रबंधक तक ये बात पहुंचती है। देखिए, ये इसे आदेश देगा, ये इसे, ये इसे और ये इसे आदेश देगा। तो इसमें आदेशों की एकता भी बनी रहती है, दोहरे आदेशों की स्थिति नहीं होती और यह क्रम एक औपचारिक संप्रेषण पद्धति को बताता है। सोपान श्रृंखला एवं समतल संपर्क। किसी भी संगठन में उच्च अधिकारी एवं अधीनस्थ कर्मचारी होते हैं। उच्चतम पद से निम्नतम पद तक की औपचारिक अधिकार रेखा को सोपान श्रृंखला कहते हैं। फेयोल के शब्दों में संगठनों में अधिकार एवं संप्रेषण की श्रृंखला होनी चाहिए जो ऊपर से नीचे तक हो तथा उसी के अनुसार प्रबंधक एवं अधीनस्थ होनी चाहिए।
इस श्रृंखला का उपयोग करने से संगठन में आदेश की एकता आती है तथा दोहरे आदेशों के भ्रम से छुटकारा मिलता है। इस श्रृंखला का औपचारिक संप्रेषण में उल्लंघन नहीं करना चाहिए। जो औपचारिक संप्रेषण है उसमें इसका उल्लंघन नहीं करना चाहिए। जो आदेश हैं वो ए से बी को, बी से सी को, सी से डी को, डी से ई को, ई से एफ को मिलने चाहिए। और इसी प्रकार कोई सुझाव शिकायतें हैं तो वो नीचे से होते हुए ऊपर होते हुए जानी चाहिए ए तक। इसी क्रम में यदि ई को ओ से संपर्क करना है किसी आवश्यक कार्य के लिए, तो अगर वह औपचारिक संप्रेषण पद्धति का प्रयोग करेगा तो उसे बहुत अधिक समय लगेगा। ए तक जाएगी बात, फिर एल एम एन, फिर अंत में ओ तक वह सूचना पहुंचेगी। इसमें काफ़ी लंबा समय लगता है। ऐसी स्थिति में आकस्मिक स्थिति के अंदर ई समतल संपर्क के द्वारा ओ से संपर्क कर सकता है, लेकिन उसे अपने अधिकारियों को सूचना देनी होती है। परंतु आवश्यक पड़ने पर समान स्तर पर कार्यरत कर्मचारी समतल पट्टी के द्वारा संपर्क कर सकते हैं। केवल आकस्मिक परिस्थितियों में ही एक श्रमिक मुख्य कार्यकारी अधिकारी से संपर्क कर सकता है और बहुत जरूरी होने पर ही एक जो नीचे वाले स्तर पर जो श्रमिक है वह अपने मुख्य कार्यकारी अधिकारी से संपर्क कर सकता है, लेकिन वह बहुत ही आकस्मिक परिस्थितियों में किया जाने वाला कार्य है। छठा प्रश्न है, एक प्रतिष्ठित कॉरपोरेट में शीर्ष स्तर पर कार्यरत उत्पादन प्रबंधक श्री राठौड़ फर्म के लिए कच्चे माल का आदेश देने की जिम्मेदारी रखते हैं। वित्तीय वर्ष 2017-18 के लिए आपूर्तिकर्ता पर निर्णय लेने के दौरान उन्होंने फर्म के सामान्य सप्लायर की बजाय प्रति यूनिट की उच्च कीमत पर अपने चचेरे भाई को ऑर्डर दिया, जो ऑर्डर के लिए दरों को कम करने के इच्छुक थे। देखिए, जो नियमित सप्लायर था, सामान्य सप्लायर था, वह रेट कम करने पर सहमत था, लेकिन फिर भी ऊंची कीमत पर श्री राठौड़ द्वारा अपने चचेरे भाई को क्या है, ऑर्डर दिया गया। यहाँ प्रबंधक के द्वारा किस सिद्धांत का उल्लंघन किया गया? देखिए, यहाँ पर प्रबंधक द्वारा संगठन के हित से अपने व्यक्तिगत हितों को सर्वोपरि रखा गया है, जबकि सिद्धांत क्या है, संगठन का हित व्यक्तिगत हितों से सर्वोपरि होता है। श्री राठौड़ द्वारा प्रबंधन के सिद्धांत सामूहिक हितों के लिए व्यक्तिगत हितों का समर्पण। देखिए, सिद्धांत क्या है, सामूहिक हितों के लिए व्यक्तिगत हितों का समर्पण करना है, लेकिन श्री राठौड़ द्वारा इसी सिद्धांत का उल्लंघन किया गया, का उल्लंघन किया गया है। इस सिद्धांत के अनुसार संगठन के हितों को कर्मचारी विशेष के हितों की तुलना में प्राथमिकता देनी चाहिए। एक संगठन के व्यक्तियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि अनेक व्यक्तिगत हित किसी भी तरह से संगठनात्मक हितों को प्रभावित नहीं करें। यहाँ पर उन्होंने व्यक्तिगत हित देखा, अपने परिवार का हित देखा और संगठन का हित उन्होंने क्या किया, अवॉइड करने का प्रयास किया।
दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न, पहला प्रश्न है, टेलर द्वारा दिए गए वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। आइए देखते हैं बच्चों, टेलर द्वारा दिए गए वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत। पहला सिद्धांत था वैज्ञानिक न कि अंगूठा टेक नियम। कारखाना मालिक अथवा प्रबंधक प्रबंध कार्य करते हुए आने वाली समस्याओं का समाधान करते समय अधिकांश व्यक्तिगत निर्णयों पर ही निर्भर करते हैं। वो अपनी इच्छा के अनुसार, अपने मन के अनुसार ही निर्णय लेते हैं। इसे अंगूठा टेक नियम कहा जाता है। उन्होंने अंगूठा टेक नियम को अपनाने के बजाय वैज्ञानिक एवं व्यवस्थित नियमों पर बल दिया। समस्या को परिभाषित करना, समाधानों का विकास करना, परिणामों का पूर्वानुमान लगाना, प्रगति को मापना एवं परिणाम निकालना आदि, ये सभी वैज्ञानिक नियम हैं, व्यवस्थित नियम हैं। इसके आधार पर आसानी से कार्य किया जा सकता है और कार्य के साथ-साथ उत्पादन व उत्पादकता को भी बढ़ाया जा सकता है। सहयोग न कि टकराव। उत्पादन की कारखाना प्रणाली में प्रबंधक, मालिक एवं श्रमिकों के बीच की कड़ी होते हैं। प्रबंधक को श्रमिकों से कार्य को पूरा कराने का अधिकार मिला होता है, इसलिए आप सरलता से समझ सकते हैं कि एक प्रकार के वर्ग भेद अर्थात प्रबंधक बनाम श्रमिक की सदा संभावना बनी रहती है। टेलर ने पाया कि इस टकराव से श्रमिक, प्रबंधन अथवा कारखाना मालिक किसी को भी लाभ नहीं पहुंचता। यदि श्रमिक और प्रबंधन के बीच में टकराव है तो न तो मालिक को फायदा पहुंचेगा, न प्रबंधक को, न श्रमिक को फायदा पहुंचेगा। उन्हें आपस में सहयोग करना चाहिए। सहयोग न कि व्यक्तिवाद। देखिए, व्यक्तिवाद के स्थान पर श्रम एवं प्रबंध में पूर्ण रूप सहयोग होना चाहिए। जो श्रमिक हैं और जो प्रबंधक हैं उनमें आपस में सहयोग होना चाहिए, न कि व्यक्तिवाद होना चाहिए। यह सहयोग न कि टकराव के सिद्धांत का विस्तार है। प्रतियोगिता के स्थान पर सहयोग होना चाहिए। दोनों को समझना चाहिए कि दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता है। दोनों को ही, श्रमिक को भी प्रबंधन की आवश्यकता है और प्रबंधन को भी श्रमिक की आवश्यकता है। दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता है और जब ये दोनों एक दूसरे की आवश्यकता को समझेंगे तो कार्य को सरलता से किया जा सकेगा, कार्य आसानी से संपादित किया जा सकेगा। टेलर के अनुसार श्रमिक एवं प्रबंध के बीच कार्य एवं उत्तरदायित्व का लगभग समान विभाजन होगा। पूरे समय प्रबंध कर्मचारियों के कंधे से कंधा मिलाकर कार्य करेगा। प्रबंध कर्मचारियों के कंधे से कंधा मिलाकर कार्य करेगा, उनकी सहायता करेगा, प्रोत्साहित करेगा, उनका मार्ग प्रशस्त करेगा, आपस में सहयोग होता रहेगा। चौथा बिंदु है प्रत्येक व्यक्ति का उसकी अधिकाधिक क्षमता एवं समृद्धि के लिए विकास। वैज्ञानिक प्रबंध भी कर्मचारियों के विकास को मान्यता देता है। वैज्ञानिक तरीके से कार्य करने के परिणाम स्वरूप जो श्रेष्ठतम पद्धति विकसित की गई है उसको सीखने के लिए कर्मचारियों को प्रशिक्षण आवश्यक था। यानी कर्मचारियों को जो नई तकनीकें हैं, जो श्रेष्ठ पद्धतियां विकसित की गई है प्रबंधन द्वारा, उन पद्धतियों के प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है और समय-समय पर प्रबंधन को चाहिए कि वह अपने श्रमिकों को यह प्रशिक्षण प्रदान करवाए ताकि उनकी कुशलता बढ़ती जाए। दूसरा प्रश्न है बच्चों, फेयोल द्वारा दिए गए प्रबंधन के निम्नलिखित सिद्धांतों की उदाहरण सहित व्याख्या करें। निर्देश की एकता, समता, सहयोग की भावना, व्यवस्था, केंद्रीयकरण एवं विकेंद्रीकरण, पहल क्षमता, इन सिद्धांतों के बारे में यहाँ पूछा गया है। आइए देखते हैं। निर्देश की एकता से संगठन को सभी इकाइयों को समन्वित एवं केंद्रित प्रयत्नों के माध्यम से समान उद्देश्यों की ओर अग्रसर होना चाहिए। गतिविधियों के प्रत्येक समूह जिनके उद्देश्य समान हैं उनका एक ही अध्यक्ष एवं एक ही योजना होनी चाहिए। यह कार्रवाई की एकता एवं सहयोग को सुनिश्चित करेगा। देखिए, जब जो संगठन होता है उसमें एक योजना के लिए एक अध्यक्ष होना चाहिए और उस अध्यक्ष के द्वारा ही अपनी टीम को निर्देश दिए जाने चाहिए। एक योजना हो और एक अध्यक्ष हो, उसी के द्वारा उसका कार्य संचालन किया जाना चाहिए। यह है निर्देश की एकता। समता, फेयोल के शब्दों में सभी कर्मचारियों के प्रति निष्पक्षता को सुनिश्चित करने के लिए सद्बुद्धि एवं अनुभव की आवश्यकता होती है। इन कर्मचारियों के साथ जितना संभव हो सके निष्पक्ष व्यवहार करना चाहिए। किसी भी कर्मचारी के साथ जाति, धर्म, लिंग, भाषा के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। सहयोग की भावना, फेयोल के अनुसार प्रबंध को कर्मचारियों में एकता एवं पारस्परिक सहयोग की भावना को बढ़ावा देना चाहिए। सहयोग की भावना के पोषण से समूह के सदस्यों में पारस्परिक विश्वास एवं अपनेपन की भावना पैदा होगी। वो आपस में एक टीम के रूप में काम करना चाहेंगे, टीम भावना से काम करेंगे। किसी संगठन की सफलता कर्मचारियों के परस्पर सहयोग की भावना पर निर्भर करती है। यह सिद्धांत एकता ही शक्ति है, संगठन में शक्ति है पर आधारित है। आगे देखते हैं बच्चों, व्यवस्था का सिद्धांत। फेयोल के अनुसार अधिकतम कार्य कुशलता के लिए लोग एवं सामान उचित समय पर उचित स्थान पर होने चाहिए। व्यवस्था का सिद्धांत कहता है कि प्रत्येक चीज प्रत्येक व्यक्ति के लिए एक स्थान और प्रत्येक चीज प्रत्येक व्यक्ति अपने स्थान पर होनी चाहिए। इससे क्रियाओं में कोई व्यवधान नहीं होगा। इससे उत्पादकता एवं क्षमता में वृद्धि होगी। उत्पादकता भी बढ़ेगी और उत्पादन भी बढ़ेगा, क्षमता भी बढ़ेगी। केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण। केंद्रीकरण के अंतर्गत सभी महत्वपूर्ण निर्णय उच्च प्रबंधकों द्वारा लिए जाते हैं, जबकि विकेंद्रीकरण के अंतर्गत निर्णय लेने का अधिकार निम्न स्तर तक फैला होता है। इनके बीच उचित संतुलन होना चाहिए, क्योंकि संगठन पूर्णतया केंद्रीकृत एवं विकेंद्रीकृत नहीं हो सकता। कोई भी संगठन न तो पूर्णतया केंद्रीकृत हो सकता है और न ही पूर्णतया विकेंद्रीकृत हो सकता है। महत्वपूर्ण निर्णय तो उच्च प्रबंधकों द्वारा ही लिए जाते हैं।
पहल क्षमता। फेयोल का मानना है कि कर्मचारियों को सुधार के लिए अपनी योजनाओं के विकास एवं उनको लागू करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। यदि कोई कर्मचारी खुद प्रेरित होकर कोई नया काम करता है जिससे लागत और समय की बचत होती है, तो ऐसे कर्मचारी को प्रोत्साहित करना चाहिए, उसे प्रेरित करना चाहिए। पहल क्षमता का अर्थ है स्वयं अभिप्रेरणा की दिशा में पहला कदम उठाना। अच्छी कंपनी वह है जिसमें उन पहल क्षमता सुझावों को पुरस्कृत किया जाता है जिनके कारण लागत या समय में ठोस कमी आए। इससे कर्मचारी प्रेरित और संतुष्ट होते हैं। इससे कर्मचारी प्रेरित भी होते हैं और संतुष्ट भी होते हैं। अगला है तीसरा प्रश्न, टेलर द्वारा अनुमोदित कार्यात्मक फोरमैनशिप की तकनीक और मानसिक क्रांति की अवधारणा की व्याख्या करें। यहाँ पर कार्यात्मक फोरमैनशिप और मानसिक क्रांति के बारे में पूछा गया है। आइए देखते हैं बच्चों, कार्यात्मक फोरमैनशिप। कारखाना प्रणाली में फोरमैन वह प्रबंधक होता है जिसके सीधे संपर्क में श्रमिक प्रतिदिन आते हैं। श्रमिक फोरमैन के सीधे संपर्क में आते हैं और यह निम्नतम स्तर का प्रबंधक होता है। फोरमैन निम्नतम स्तर का प्रबंधक और उच्चतम श्रेणी का श्रमिक होते हैं। वह केंद्र बिंदु होते हैं जिसके चारों ओर पूरा उत्पादन, नियोजन, क्रियान्वयन एवं नियंत्रण घूमता है। नियोजन अधिकारी के अधीन चार कर्मचारी कार्य कर रहे थे जिनके नाम हैं निर्देशन कार्ड क्लर्क, कार्यक्रम क्लर्क, समय एवं लागत क्लर्क एवं कार्यशाला अनुशासक। देखिए, टेलर ने यह बताया था कि नियोजन का कार्य वह उत्पादन कार्य से संबंधित जो निर्देश हैं वे एक श्रमिक को अलग-अलग फॉरमैन जो विशेषज्ञ होते हैं अपने अपने कार्य में उनके द्वारा मिलने चाहिए। उन्होंने इसके लिए एक, दो, तीन, चार, चार विशेषज्ञ नियोजन कार्य के लिए और चार ही विशेषज्ञ उत्पादन कार्य के लिए नियुक्त करने की बात की, जिनसे श्रमिक को क्या है, आदेश लेने होते थे अपने कार्य से संबंधित। यानी श्रमिक आठ विशेषज्ञों से क्या लेगा, आदेश लेगा, जिनमें से निर्देशन कार्ड क्लर्क, कार्यक्रम क्लर्क, समय एवं लागत क्लर्क एवं कार्यशाला अनुशासक, ये नियोजन कार्य से संबंधित थे। और ये कर्मचारी कर्मचारियों के लिए निर्देश तैयार करेंगे, उत्पादन का कार्यक्रम तैयार करेंगे, समय एवं लागत सूची तैयार करेंगे एवं अनुशासन सुनिश्चित करेंगे। ये चारों इनके लिए चार अलग-अलग कार्य करेंगे। उत्पादन अधिकारी के अधीन जो कर्मचारी कार्य करेंगे वे हैं गति नायक, टोली नायक, मरम्मत नायक, निरीक्षक। ये क्रमशः कार्य समय ठीक से तैयार करने, श्रमिकों द्वारा मशीन उपकरणों को कार्य के योग्य रखने एवं कार्य की गुणवत्ता की जांच करने की लिए उत्तरदायी होते हैं। क्रियात्मक फोरमैनशिप श्रम विभाजन और विशिष्टीकरण के सिद्धांत का निम्नतम स्तर तक विस्तार है। यानी जो ये विशिष्टीकरण का सिद्धांत है, यह इसका विस्तार कहाँ तक है? निम्नतम स्तर तक, यानी फोरमैन तक इसका विस्तार किया गया कि फोरमैन एक एक प्रकार से अपने अपने क्षेत्र का विशेषज्ञ होगा। फोरमैन में बुद्धि, शिक्षा, चातुर्य, स्थिरता, निर्णय विशिष्ट ज्ञान, शारीरिक दक्षता एवं ऊर्जा, ईमानदारी तथा अच्छा स्वास्थ्य होना चाहिए, क्योंकि यह सभी गुण किसी एक व्यक्ति में नहीं मिल सकते। इसलिए टेलर ने आठ विशेषज्ञों की टीम का सुझाव दिया। प्रत्येक विशेषज्ञ को उसकी अपनी योग्यता अनुसार कार्य सौंपा जाता है। जो भी विशेषज्ञ होगा उसे अपनी विशेषज्ञ योग्यता के आधार पर कार्य सौंपा जाएगा। मानसिक क्रांति, देखिए मानसिक क्रांति क्या है? मानसिक क्रांति कर्मचारी एवं प्रबंध के एक दूसरे के प्रति व्यवहार में परिवर्तन को कहते हैं। अर्थात प्रतियोगिता के स्थान पर सहयोग, दोनों को समझना चाहिए कि उन्हें एक दूसरे की आवश्यकता है, दोनों के लक्ष्य आधिक्य में वृद्धि करना होना चाहिए। देखिए यहाँ क्या कहा गया है कि दोनों को यह समझना चाहिए कि एक दूसरे की दोनों को आवश्यकता है और दोनों का लक्ष्य क्या होना चाहिए, आधिक्य में वृद्धि करना। यदि संगठन को लाभ होगा तो प्रबंधन द्वारा श्रमिकों के वेतन में भी वृद्धि की जाएगी, उन्हें बोनस भी प्रदान किया जाएगा। और यदि संगठन को हानि होगी तो क्या होगा, श्रमिकों के वेतन भी समय पर नहीं मिल पाएगा और श्रमिकों को बोनस इत्यादि से भी वंचित होना पड़ेगा। संगठन को भी नुकसान होगा और श्रमिकों को भी नुकसान होगा। यदि कंपनी को लाभ होता है तो प्रबंधकों को चाहिए कि वह इससे कर्मचारियों में बांटे। कर्मचारियों को भी चाहिए कि कंपनी की भलाई के लिए वह परिश्रम करें, वह परिवर्तन को अपनाएं। जब दोनों में आपस में सहयोग होगा, विश्वास होगा, तो कर्मचारी आसानी से जो प्रबंधन द्वारा परिवर्तन लाए जा रहे हैं उनको अपनाने का कार्य करेंगे। लेकिन प्रबंधन को चाहिए कि वह लाभ में श्रमिकों को भी हिस्सेदार बनाए। टेलर के अनुसार वैज्ञानिक प्रबंध इस दृढ़ विश्वास पर आधारित है कि दोनों का हित समान है। कर्मचारियों की समृद्धि के बिना प्रबंधकों की समृद्धि और इसके विपरीत प्रबंधकों की समृद्धि के बिना श्रमिकों की समृद्धि भी अधिक समय तक नहीं रह सकती। दोनों की समृद्धि एक दूसरे पर निर्भर करती है, एक दूसरे की अवहेलना करने पर दोनों की समृद्धि नहीं हो सकती। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक कार्य अध्ययन की निम्नलिखित की चर्चा करें। समय अध्ययन, गति अध्ययन, थकान अध्ययन, कार्यविधि अध्ययन, सरलीकरण और कार्य का मानकीकरण। ये टेलर द्वारा बताए गए थे और इनकी यहाँ पर क्या है चर्चा करनी है, विस्तार से देखते हैं बच्चों।
समय अध्ययन, यह तकनीक कार्य को पूरा करने के लिए मानक समय का निर्धारण करती है। कार्य के प्रत्येक घटक के लिए समय मापन विधियों का प्रयोग किया जाना चाहिए, न कि प्रबंधक द्वारा अपनी इच्छा और मन से किसी कार्य का समय निर्धारण कर देना चाहिए। समय अध्ययन का उद्देश्य विशेष कार्यों को पूरा करने के लिए वांछित कर्मियों की संख्या का निर्धारण करना, उपयुक्त प्रेरक योजनाओं का तैयार करना, श्रम लागत का निर्धारण करना है। गति अध्ययन, इसके अंतर्गत श्रमिकों की गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है ताकि अनावश्यक गतियों को कम करके समय की बर्बादी रोकी जा सके तथा कार्य क्षमता एवं उत्पादकता बढ़े। देखिए, जब श्रमिक कार्य करता है तो वह कई प्रकार के ऐसे कार्य करता है, ऐसी गतिविधियां करता है जो कि व्यर्थ की गतिविधि होती है, जो अनावश्यक रूप से उसके द्वारा की जाती है, जिन्हें कम करके उसकी उत्पादकता और कुशलता को बढ़ाया जा सकता है। टेलर ने अपने गति अध्ययन में विभिन्न मुद्राओं की पहचान करने के लिए स्टॉप वॉच, विभिन्न चिन्हों और रंगों का प्रयोग किया। अगला देखते हैं थकान अध्ययन। कोई भी व्यक्ति कार्य करते करते शारीरिक रूप से एवं मानसिक रूप से थकान अनुभव करने लगेगा। लंबे समय तक कार्य करने पर कोई भी श्रमिक जो होगा, कोई भी व्यक्ति जो होगा, वह थकान अनुभव करने लगेगा, चाहे शारीरिक रूप से चाहे मानसिक रूप से। थकान अध्ययन किसी कार्य को पूरा करने के लिए आराम के अंतराल की अवधि एवं बारंबारता का निर्धारण करता है। इससे उत्पादकता में वृद्धि होती है। थकान के कई कारण हो सकते हैं, जैसे लंबे कार्य के घंटे, अनुपयुक्त कार्य करना, अपने अधिकारी संबंधों में माधुर्य की कमी अथवा कार्य की खराब परिस्थितियां आदि। अच्छे कार्य निष्पादन में आने वाली अड़चनों को दूर कर देना चाहिए। अच्छे कार्य निष्पादन में आने वाली जो भी अड़चने हैं उन्हें दूर कर देना चाहिए, जिससे कार्य सुनिश्चित हो, अच्छे तरीके से हो सके। कार्य पद्धति अध्ययन। कार्य पद्धति अध्ययन का उद्देश्य कार्य को करने की सर्वश्रेष्ठ पद्धति को ढूंढना है। किसी कार्य को करने की कई पद्धतियां होती है। देखिए, इसके अंतर्गत कई पद्धतियां जो काम करने की होती है उनमें से सबसे अच्छे जो पद्धति होती है उसका किस प्रकार चयन किया जाए उसके बारे में बताया गया है कि कार्य करने के कई तरीके होते हैं और उनमें से सर्वश्रेष्ठ जो तरीका है उसे ढूंढकर कार्य करना चाहिए। इसके लिए कई पैरामीटर्स की बात की गई। सर्वश्रेष्ठ मार्ग के निर्धारण के कई प्राचल पैरामीटर्स हैं। कच्चा माल प्राप्त करने से लेकर तैयार माल को ग्राहक तक पहुंचाने तक प्रत्येक क्रिया कार्य पद्धति अध्ययन के अंतर्गत आती है। इसके अंतर्गत उत्पादन की संपूर्ण प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है, जिससे कार्य को करने की सर्वोत्तम विधि का पता लगाया जा सके। सर्वश्रेष्ठ तरीके का पता लगाकर कार्य को आसानी से, शीघ्रता से पूर्ण किया जा सके, जिससे उत्पादन भी बढ़े, उत्पादकता भी बढ़ेगी।
कार्य का प्रमापीकरण एवं सरलीकरण। टेलर के अनुसार उत्पादन पद्धतियों के विश्लेषण के लिए वैज्ञानिक पद्धति को अपनाना चाहिए। प्रमापीकरण से अभिप्राय प्रत्येक व्यवसायिक क्रिया के लिए मानक निर्धारण प्रक्रिया से है, मानक निर्धारण प्रक्रिया से है। प्रमापीकरण प्रक्रिया कच्चा माल, समय, उत्पाद, मशीनरी, कार्य पद्धति अथवा कार्य शर्तों का हो सकता है। यह मानक मानदंड होते हैं उत्पादन के दौरान जिनका पालन करना होता है। आगे देखते हैं बच्चों, सरलीकरण का उद्देश्य व्यर्थ किस्मों, आकार एवं आयामों को समाप्त करना होता है, जबकि प्रमापीकरण का अर्थ है वर्तमान किस्मों के स्थान पर नई किस्में तैयार करना। पांचवा प्रश्न है, टेलर और फेयोल के योगदान के बीच विभिन्नताओं पर चर्चा कीजिए। इन दोनों के योगदान में क्या अंतर है, इसके बारे में पूछा गया है। आइए देखते हैं फेयोल बनाम टेलर तुलना। देखिए, अंतर के आधार, परिप्रेक्ष्य स्तर, संदर्भ के आधार पर हेनरी फेयोल प्रबंध के उच्चतम स्तर की बात करते हैं, जबकि जो टेलर थे वो निम्न स्तर को ध्यान में रखकर बात करते हैं। आदेश की एकता के बारे में बात करें तो फेयोल इसके कट्टर पक्षधर थे, जबकि टेलर इसके पक्षधर नहीं थे। उन्होंने इसको महत्वपूर्ण नहीं माना क्योंकि कार्यात्मक फॉरमैनशिप में एक श्रमिक आठ विशेषज्ञों से आदेश प्राप्त करता है, आठ विशेषज्ञ श्रमिक को आदेश देते हैं। प्रयोजनीयता लागू होना, देखिए हेनरी फेयोल के जो सिद्धांत हैं वो सार्वभौमिक हैं, उपयोगिता लिए हुए हैं और अधिक लोचशील हैं और वो सभी जगह लागू होते हैं, जबकि जो टेलर के हैं सिद्धांत वो विशिष्ट स्थितियों में प्रयोग में लिए जाते हैं, विशिष्ट परिस्थितियों में ही उन्हें काम में लिया जाता है और वो कम लोचशील होते हैं। रचना का आधार, देखिए हेनरी फेयोल ने जो सिद्धांत प्रतिपादित किए वो व्यक्तिगत अनुभव के आधार पर प्रतिपादित किए, जबकि टेलर ने अवलोकन एवं परीक्षण के आधार पर प्रतिपादित किए। केंद्र फोकस के आधार पर देखते हैं, हेनरी फेयोल कुल प्रशासन में सुधार लाना चाहता था, पूरे प्रशासन में वो सुधार लाना चाहता था, जबकि टेलर उत्पादकता में वृद्धि करना चाहता था वैज्ञानिक रीति को अपनाकर। व्यक्तित्व, हेनरी फेयोल का व्यक्तित्व जो था वो क्रियान्वयक पेशेवर था, सामान्य प्रबंध के ये जन्मदाता थे। और जो टेलर का व्यक्तित्व है वह चूंकि उन्होंने वैज्ञानिक रीति पर बहुत ध्यान दिया तो इन्हें वैज्ञानिक माना जाता है और वैज्ञानिक प्रबंध के जन्मदाता के रूप में इन्हें देखा जाता है। अभिव्यक्त सिद्धांत जो फेयोल थे वो प्रशासन के सामान्य प्रबंध के रूप में उन्होंने सिद्धांत दिए, जबकि जो टेलर थे उन्होंने वैज्ञानिक प्रबंध के रूप में अपने सिद्धांत प्रतिपादित किए। आगे देखते हैं छठा प्रश्न, समकालीन व्यावसायिक पर्यावरण में टेलर और फेयोल के योगदान की प्रासंगिकता पर चर्चा करें। समकालीन व्यावसायिक पर्यावरण में एफ डब्ल्यू टेलर तथा हेनरी फेयोल का महत्वपूर्ण योगदान है। टेलर के योगदान की प्रासंगिकता, टेलर द्वारा प्रतिपादित वैज्ञानिक प्रबंध वर्तमान समय में सार्वभौमिक रूप से उपयोगी नहीं है।
देखिए, सार्वभौमिक रूप से उपयोगी नहीं है क्योंकि इसे व्यावहारिक रूप में उपयोग में लाए जाने से के कठिनाई का सामना करना पड़ता है। इसे व्यवहारिक रूप से हम उपयोग में नहीं ले सकते हैं। वैज्ञानिक प्रबंध की विधियां अधिक खर्चीली भी होती हैं। विभेदात्मक पारिश्रमिक प्रणाली के अपनाने से श्रमिकों में असंतोष उत्पन्न हो सकता है। यथार्थ में वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांतों को कुछ ही संगठनों में लागू कर अच्छे परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं। कुछ ही संगठन ऐसे हैं जिनमें इस प्रणाली का उपयोग किया जा सकता है, सभी संगठनों में इसका उपयोग नहीं किया जा सकता। फेयोल के योगदान की प्रासंगिकता। फेयोल द्वारा प्रतिपादित प्रबंध के सिद्धांत प्रबंध की समस्याओं पर विस्तृत रूप से लागू होते हैं तथा आज इनका प्रबंध की सोच पर गहरा प्रभाव पड़ता है। लेकिन जिस बदले हुए पर्यावरण में आज व्यवसाय किया जा रहा है उसमें इन सिद्धांतों की व्याख्या बदल गई है। देखिए, आज जो इनके सिद्धांत हैं उनकी व्याख्या काफ़ी तौर पर बदल गई है, उसको भी देख लेते हैं बच्चों। फेयोल के चौदह सिद्धांत तब और अब, जब ये प्रतिपादित हुए थे तब इन सिद्धांतों का क्या प्रासंगिकता थी और आज क्या प्रासंगिकता है, इसको देखते हैं। कार्य विभाजन का सिद्धांत, कर्मचारियों के कार्य रूपांकन में विशिष्टता पर बात की गई थी तब, और अब कर्मचारियों के कार्य रूपांकन में सामान्यकरण की बात की जाती है। अधिकार एवं उत्तरदायित्व, तब प्रबंधकों को अधिकार प्राप्त हैं, उस समय प्रबंधकों के पास सारे अधिकार होते थे और अब कर्मचारियों के पास शक्तियां है। अनुशासन, तब औपचारिक नियंत्रण पर जोर दिया जाता था और अब अनौपचारिक नियंत्रण और समान नियंत्रण पर जोर दिया जाता है कि अनुशासन सबके लिए समान है। निर्देश की एकता, कार्यों की एक योजना और एक प्रबंधक होता है, यह बात थी तब जब ये सिद्धांत प्रतिपादित हुए थे, जबकि आज कार्यों की बहु योजनाएं जिसमें कई प्रबंधक होते हैं, कार्यों की बहुत सारी योजनाएं होती है और उनके लिए अलग-अलग प्रबंधक होते हैं। आदेश की एकता, देखिए तब अधीनस्थ कर्मचारी केवल एक उच्च अधिकारी को प्रतिवेदन करते हैं। उस समय एक जो अधीनस्थ होता था वो एक ही अधिकारी से क्या है आदेश लेता था और उसे ही क्या है सूचनाएं देता था, जबकि अब कई प्रबंधकों को प्रतिवेदन करता है, सूचनाएं कई प्रबंधकों को देता है। व्यक्तिगत हित का सामान्य हित के लिए समर्पण, देखिए तब कर्मचारी संगठन के प्रति समर्पित हैं, ये भावना थी, जबकि अब संगठन कर्मचारियों के प्रति और कर्मचारी संगठन के प्रति समर्पित होते हैं। कर्मचारियों का प्रतिफल वेतन, देखिए तब न्यायोचित प्रतिफल भुगतान प्रणाली के बारे में बात की गई, जबकि अब निष्पादन आधारित प्रतिफल प्रणाली की बात की जाती है कि जो प्रतिफल है वो निष्पादन के आधार पर दिया जाना चाहिए। सोपान श्रृंखला, तब सोपानिक औपचारिक संप्रेषण माध्यम श्रृंखला की बात की गई थी, जबकि अब कम औपचारिक संप्रेषण माध्यम है।
केंद्रीकरण व विकेंद्रीकरण। देखिए, तब निर्णय उच्च स्तर पर लिए जाते थे जो नीचे स्तर पर जाते थे। अब कार्य के उपयुक्त तदर्थ निर्णय लिया जाता है, काम के अनुसार तुरंत निर्णय ले लिया जाता है। व्यवस्था नियंत्रण हेतु आंतरिक सूचना प्रणाली थी उस समय, जबकि अब समन्वय हेतु आंतरिक सूचना प्रणाली है। पहले नियंत्रण पर बल दिया जाता था और अब समन्वय पर बल दिया जाता है। समता, देखिए, तब दयालुता के द्वारा प्रतिबद्धता प्राप्त करना, इस पर बात की जाती थी, जबकि अब स्वामित्व भावना से प्रतिबद्धता प्राप्त करने पर बात की जाती है। कर्मचारियों के कार्यकाल के संबंध में इस सिद्धांत के आधार पर हम देखते हैं। देखिए, तब कर्मचारियों को प्रशिक्षण एवं संगठन में टिके रहने के लिए प्रोत्साहित करना होता था, जबकि अब कर्मचारियों का निरंतर प्रशिक्षण एवं विकास पर जोर दिया जाता है। पहल क्षमता, तब प्रबंधक नए नए विचारों पर गौर कर उनका क्रियान्वयन करते थे। अब कर्मचारी नए नए विचार लाते हैं तथा उनका क्रियान्वयन कराते हैं। सहयोग की भावना सिद्धांत के आधार पर कर्मचारियों में उच्च मनोबल रख, बनाए रखना अनिवार्य है। ये उस समय जब ये सिद्धांत प्रतिपादित हुए थे तब कर्मचारियों में मनोबल बनाए रखना बहुत आवश्यक होता था। अब कर्मचारी का मनोबल बनाए रखना उतना अनिवार्य नहीं है। कर्मचारी खुद ही टीम भावना से कार्य करते हैं, आपस में सहयोग की भावना से कार्य करते हैं। देखिए बच्चों, आज हमने इस पाठ के प्रश्नोत्तरों पर बात की। अगले वीडियो में हम नया चैप्टर लेकर फिर आएंगे। धन्यवाद।